बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने YouTube channel Hindi gk tricks पर। तो देखिए फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे सामान्य ज्ञान के 20 मोस्ट इंपोर्टेंट क्विज के बारे में। और फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको रटना कुछ नहीं पड़ेगा, सिर्फ एक बार आपको ये वीडियो ध्यान से देखना है, क्योंकि मैं इस वीडियो में साथ साथ क्वेश्चन के ट्रिक भी बताता रहूँगा, जिससे कि आप ये हाथों हाथ याद करते रहेंगे। तो फ्रेंड्स, आपको रटने की इसमें कोई झंझट नहीं होने वाली और I hope कि ये सीरीज आपको बहुत ज़्यादा पसंद आए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये सीरीज पसंद आए, जैसे भी आप इसके बारे में सोचते हैं, तो वीडियो के बारे में कमेंट कीजिए नीचे, जिससे कि हमें पता चले कि ये सीरीज हमें कंटिन्यू करनी है या नहीं करनी है। और फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सामने वाले बेल आइकन को भी ऑन कर दीजिए, जिससे कि वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट पर दो बार विजय प्राप्त करने वाली पहली महिला। फ्रेंड्स, ये थी संतोष यादव। ठीक है फ्रेंड्स, अभी आपको इसमें रटना कुछ नहीं है, सिर्फ मैं आपको क्वेश्चन से बता रहा हूँ। देखिए, माउंट एवरेस्ट पर दो बार विजय प्राप्त करने वाली पहली महिला की यहाँ पे बात चल रही है। अब देखिए फ्रेंड्स, माउंट एवरेस्ट पर वो दो बार क्यों चढ़ी? क्योंकि पहली बार में उन्हें क्या था, संतोष नहीं हुआ था। ठीक है, क्योंकि पहली बार में माउंट एवरेस्ट पर विजय प्राप्त करने के बाद उन्हें क्या हुआ था, संतोष नहीं हुआ था, इसलिए वो क्या है, दूसरी बार चढ़ गई। तो ठीक है, I hope आपको ये समझ में आ गया होगा कि पहली बार संतोष नहीं हुआ तो संतोष यादव। ठीक है, अब आप कभी भी ये क्वेश्चन देखेंगे तो आपको बस ये ध्यान आ जाएगा कि पहली बार उन्हें संतोष नहीं हुआ तो संतोष यादव। नेक्स्ट है चीन। चीन की राजधानी है बीजिंग। ठीक है फ्रेंड्स, चीन की राजधानी क्या है, बीजिंग। अब देखिए फ्रेंड्स, इसकी ट्रिक आप देखिए, चीन चीन इतनी आगे क्यों है? ठीक है, चीन हर चीज़ में इतनी आगे क्यों है? क्योंकि वहाँ के आदमी हमेशा क्या है, बिजी रहते हैं। वहाँ के आदमी क्या है, हमेशा बिजी रहते हैं, तो बिजी रहते हैं तो बीजिंग। ठीक है फ्रेंड्स, तो चीन की राजधानी हो गई बीजिंग। नेक्स्ट है नंबर तीन। नंबर तीन है खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय। अब यह है फ्रेंड्स रोम में, यानी खाद्य एवं कृषि संगठन। तो देखिए फ्रेंड्स, खाद्य एवं कृषि, यहाँ पे खाद्य एवं कृषि की बात आ गई, तो मैंने वैसे इसका संगठन और इनका मुख्यालय का वीडियो भी बनाया हुआ है ट्रिक का, अगर आपने वो नहीं देखा तो चलिए मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। जो भी कृषि से रिलेटेड, ठीक है फ्रेंड्स, कृषि से रिलेटेड कुछ भी चीज़ आ गई वो हमेशा कहाँ होगी, रोम में। अब देखिए ट्रिक आप कैसे याद करेंगे। कृषि, अब कृषि से क्या याद आता है फ्रेंड्स हमें, किसान। और किसान दिन रात क्या है, अपने खेतों में मेहनत करता है, हल चलाता है। ठीक है फ्रेंड्स, और हल चलाने के बाद जब वो शाम को घर जाता है तो उसका रोम रोम क्या करता है, दर्द करता है। तो कृषि से रिलेटेड जितना भी होगा सब कहाँ पर होगा, रोम में। तो खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय हो गया रोम। नंबर चार है, विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए फ्रेंड्स, ये मनाया जाता है एक दिसंबर को। अब देखिए यहाँ पर आ रही है विश्व एड्स दिवस की बात, तो एड्स से मैं आपको बता दूंगा, एड्स तो ए ए फोर हो गया एक, और आपको जो डे है, डे से मिलेगा आपको डी, तो एक डी हो गया, और एक डी का मतलब है फ्रेंड्स एक दिसंबर। तो विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है एक दिसंबर को। ठीक है फ्रेंड्स, नंबर फाइव है, गोदान किसकी रचना है?
यानी गोदान किसकी रचना रचना है, ठीक है फ्रेंड्स? तो यह है मुंशी प्रेमचंद की, यानी गोदान मुंशी प्रेमचंद की रचना है। अब देखिए आप इसको ट्रिक से कैसे याद रखेंगे। गोदान, गोदान या दो दान, ठीक है फ्रेंड्स, दो दान, गो की जगह आप क्या कर दो, दो कर दो, तो दो दान यानी दान दो। अब देखिए फ्रेंड्स, अगर कोई भी दान देता है, कोई भी चीज़, कोई भी चीज़ डोनेट करता है तो वो कैसे करता है, प्यार से करता है। प्यार से करता है मतलब प्रेम से करता है। अगर उसमें प्रेम का भाव नहीं होगा तो फ्रेंड्स वो कुछ भी दान, तो अगर कोई भी दो दान यानी अगर दान देता है तो वो कैसे देता है, प्रेम से देता है। तो मुंशी प्रेमचंद। सिक्स है, सिंधु घाटी की सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो इसका आंसर है फ्रेंड्स कृषि। अब देखिए आप इसको ट्रिक से कैसे याद रखेंगे, सिंधु घाटी की सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय। अब देखिए फ्रेंड्स, आज भी हमारा देश कैसा है, कृषि प्रधान देश है। तो बस हमें यही याद रखना है कि मुख्य व्यवसाय आज भी कृषि है, ठीक है फ्रेंड्स, ऐसा मान लीजिए क्योंकि कृषि प्रधान देश है और पहले भी क्या था, कृषि था। तो सिंधु घाटी की सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था फ्रेंड्स, कृषि था। चलिए एक बार रिपीट कर लेते हैं। माउंट एवरेस्ट पर दो बार विजय प्राप्त करने वाली महिला हो गई संतोष यादव, चीन की राजधानी बीजिंग, और खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय हो गया रोम। विश्व एड्स दिवस एक दिसंबर, गोदान किसकी रचना है, मुंशी प्रेमचंद, और सिंधु घाटी की सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय था कृषि। तो फ्रेंड्स I hope ये वीडियो आपको पसंद आ रही हो तो इसको लाइक करते रहिए, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है सुभाष चंद्र बोस ने किस पार्टी की स्थापना की? तो इसकी की थी इन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक की। अब देखिए फ्रेंड्स आप याद कैसे रखेंगे इसको ट्रिक से, बिल्कुल ईजी है ये। सुभाष चंद्र बोस, सुभाष चंद्र बोस क्या थे फ्रेंड्स, बोस ही थे, ठीक है। अब बोस ही थे। अब जो भी बोस होता है वो हमेशा कहाँ रहता है, अपनी मतलब जो उसकी उसके साथ आदमी होते हैं, ठीक है, उनके हमेशा क्या रहता है, वो आगे रहता है। आगे रहता है मतलब फॉरवर्ड रहता है। जो भी बॉस होता है वो सबसे क्या रहता है, आगे रहता है। और फ्रेंड्स आगे रहने को कहते हैं हम फॉरवर्ड कहते हैं। तो सुभाष चंद्र बोस ने किस पार्टी की स्थापना की, फॉरवर्ड ब्लॉक की, क्योंकि वो क्या थे, बोस थे, ठीक है। नेक्स्ट है एट, एट है तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, यह वचन किसका है? तो ये भी किसका था फ्रेंड्स, सुभाष चंद्र बोस का। अभी मैंने आपको बताया सुभाष चंद्र बोस, बोस थे वो, और बोस क्या हमेशा आगे रहता मतलब फॉरवर्ड रहता। तो फॉरवर्ड ब्लॉक की उन्होंने स्थापना की। अब देखिए तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, इतनी वाली बात भी हमेशा कौन बोलेगा, कोई बोस ही बोलेगा, ठीक है। तो ये भी सुभाष चंद्र बोस का ही नारा है। नाइन है टेलीफोन का आविष्कार किसने किया? तो ये क्या था फ्रेंड्स, ग्राहम बेल ने। अब देखिए टेलीफोन, टेलीफोन अब तो खैर मोबाइल फ़ोन है फ्रेंड्स, लेकिन जब टेलीफोन होते थे, अब तो मैक्सिमम ऑफिस वगैरह में रहते हैं, लेकिन अब तो सब मोबाइल फ़ोन यूज कर रहे हैं। तो टेलीफोन का फ्रेंड्स हमें पता कैसे लगता था कि फ़ोन आ रहा है, क्योंकि उसकी क्या होती थी, रिंग बजती थी, रिंग होता था ना, और रिंग को क्या कहते हैं हम, बेल कहते हैं, बेल, ठीक है फ्रेंड्स, बेल। तो ग्राहम बेल ने, ठीक है, तो टेलीफोन का आविष्कार किया है ग्राहम बेल ने। नेक्स्ट है टेन, योग दर्शन के प्रतिपादक हैं, तो यह है पतंजलि। अब देखिए योग दर्शन, अब आज के टाइम में फ्रेंड्स अगर योग की बात आती है तो किसका नाम माइंड में आता है, बाबा रामदेव, ठीक है। अगर योग की कहीं बात चले तो किसका नाम आएगा माइंड में, बाबा रामदेव का। अब देखिए बाबा रामदेव की जो भी कंपनी है, ठीक है, जो भी प्रोडक्ट है वो किस नाम से बिकते हैं, पतंजलि के। तो योग की बात आई तो बाबा रामदेव, और बाबा रामदेव के जो प्रोडक्ट बिकते हैं वो किससे, पतंजलि से। तो योग दर्शन के प्रतिपादक हैं पतंजलि। नेक्स्ट है इलेवन, किस ग्रह के अधिकतम उपग्रह हैं, यानी ऐसा कौन सा ग्रह है जिसके सबसे ज़्यादा उपग्रह हैं, तो यह है बृहस्पति। अभी देखिए ट्रिक्स आप कैसे याद रखेंगे, तो अधिकतम उपग्रह है फ्रेंड्स। अब जिसके पास भी अधिकतम चीज़ होती है, यहाँ पे उपग्रह की बात चल रही है, तो ऐसा कौन सा ग्रह है, ठीक है फ्रेंड्स, हमें ग्रह में बताना है। तो जिस ग्रह के पास भी होंगे वो क्या होगा, बृहत होगा, यानी बहुत बड़ा होगा, और बड़ी चीज़ को कहते हैं बृहत, तो बृहत यानी बृहस्पति, ठीक है, तो बृहस्पति वो बृहत होगा, तो बस आपको देखना है बृहत देखना है, तो बृहत किस में आता है, बृहस्पति में। तो किस ग्रह के अधिकतम उपग्रह है, तो यह है बृहस्पति के। ट्वेल्व है सबसे गर्म ग्रह है, ठीक है फ्रेंड्स, सबसे गर्म ग्रह यह है शुक्र। अब आपको कैसे याद रखना है, ठीक है फ्रेंड्स, I hope आपको पता भी हो। देखिए जो भी तारीफ आती है वो शुक्र के लिए आती है, सबसे चमकीला ग्रह, सबसे गर्म ग्रह, पृथ्वी की जुड़वा बहन, ठीक है, जो भी है ये सब शुक्र के लिए आता है। अब यहाँ पे बात कर रहे हैं हम सबसे गर्म ग्रह की। अब देखिए फ्रेंड्स, सबसे गर्म ग्रह यानी जो भी चीज़ गर्म होगी, तो गर्म चीज़ के सामने अगर जाता है या हम गीला कपड़ा डाल देते हैं तो वो क्या होता है, एकदम से सूख जाता है, सूख जाता है ना। तो सबसे गर्म ग्रह गर्म चीज़ के सामने सूख जाता है तो शुक्र, ठीक है, तो सबसे गर्म ग्रह हो गया शुक्र। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अगर वीडियो के बारे में आपकी जो भी राय है इसको कमेंट करते रहिए और बताइए हमें ये सीरीज कंटिन्यू करनी है या नहीं। अगर आप बोलोगे तो हम इसके नेक्स्ट पार्ट अपलोड करते रहेंगे ऐसी every Sunday twenty quiz friends trick के साथ, जिससे कि आपको ये रटने ना पड़े। नेक्स्ट है भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है, तो ये कहा जाता है समुद्रगुप्त को, ठीक है फ्रेंड्स, भारत का नेपोलियन। अब देखिए नेपोलियन वर्ड क्या है यहाँ पे, नेपोलियन, ठीक है, नेपोलियन। अब नेपो की जगह का नेवो हो जाता, नेवो यानी नावो। अब नावें फ्रेंड्स कहाँ पर चलती हैं, तो, सीधी सी बात है कहाँ पर चलती है नावें, समुद्र में, तो समुद्रगुप्त। फोर्टीन है गीत गोविंद के रचनाकार हैं, तो यह है फ्रेंड्स जयदेव। गीत गोविंद, अब देखिए गीत गोविंद यानी गीत गाओ। अब जो भी गीत गाता है उसकी हमेशा क्या होती है, जय जय होती है, ठीक है, जो भी गीत गाता है उसकी क्या होती है, जय जय होती है। तो गीत गोविंद के रचनाकार हैं जयदेव। फिफ्टीन है हृदय से अंगों की ओर रक्त ले जाने वाली वाहिनी क्या कहलाती है, तो ये कहलाती है फ्रेंड्स धमनी। और इसका दूसरा है अंगों से हृदय की ओर रक्त ले जाने वाली वाहिनी क्या कहलाती है, शिरा। देखिए फ्रेंड्स आपको इसमें I hope बहुत से लोगों को इस क्वेश्चन में अगर पता होगा तो कन्फ्यूजन होता होगा कि हृदय से अंगों की ओर क्या होता है और अंगों से हृदय की ओर क्या होता है। तो यहाँ पे मैं आपको एक ट्रिक बता दूंगा जिससे कि आप इसको कभी भी भूलने नहीं वाले हैं, ठीक है। तो देखिए हृदय से अंगों की ओर, तो यहाँ पे आ रहा है हृदय से अगर अंगों की ओर रक्त ले जा रही है तो ये होती है धमनी। अब आप याद कैसे करेंगे, इसमें पहला वर्ड आ रहा है हृदय। अब हृदय क्या करता है, धक धक बोलता है ना, धक धक, तो बस आपको याद रखना धक से ध याद रखना है आपको। हृदय से याद आएगा धक धक बोलता है और धक से क्या याद रखना ध, तो ध फोर हो गया धमनी। तो हृदय से अंगों की ओर रक्त ले जाने वाली वाहिनी होती है धमनी। आप इसको कभी भी नहीं भूलने वाले, क्योंकि आप देखेंगे हृदय से अंगों की ओर तो आपको याद आएगा ध, और ध से क्या हो जाएगा धमनी। अब ओपी सीधी सी बात है, अगर हृदय से अंगों की ओर धमनी हो गई तो अंगों से हृदय की ओर हो गई शिरा, तो इसमें कोई भी परेशानी आपको नहीं होने वाली। सेवनटीन है विशाल स्नानागार यानी ग्रेट बाथ कहाँ मिला है? अब देखिए फ्रेंड्स, स्नानागार की अगर हम बात करते हैं तो अभी तो गर्मी चल रही है, लेकिन अगर सर्दी की बात करते हैं हम फ्रेंड्स तो सर्दियों में अगर नहाने की बात आती है तो क्या लगता है हमें? जाड़ा लगता है, जाड़ा यानी जोदड़ो, जादड़ो लगतो, जादड़ो कहते हैं ना, जादड़ो, जादड़ो या जोड़ो, ठीक है, जाड़ो। तो विशाल स्नानागार और स्नानागार की बात सुनती हमें क्या है, जाड़ों में क्या लगता है? जाड़ा लगता है, ठंड लगता है, तो मोहन जोदड़ो। नेक्स्ट फ्रेंड्स, सांची का स्तूप किस शासक ने बनवाया था? अब देखिए सांची का स्तूप हम जानते हैं सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप है, ठीक है। अब सांची का स्तूप अब बनवाने के लिए सांची का स्तूप जो भी बनवाएगा उसको क्या होना चाहिए था? शोक होना चाहिए था। शोक मतलब मन में कहते हैं ना शोक, वो वाला शोक नहीं फ्रेंड्स, गम वाला, ये शोक मतलब शोक किसी भी काम को करने का, किसी भी काम को करने का शौक होता तभी तो वो इतना बड़ा स्तूप बनवा पाता, ठीक है। तो सांची का स्तूप किसने बनवाया था? जिसे शोक था, तो शोक यानी अशोक। नेक्स्ट है नाइनटीन, भारत का सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप है। अब देखिए अगर क्वेश्चन ये आ जाता है सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप, तो देखिए फ्रेंड्स सांची का स्तूप आई होप पता हो, अगर नहीं पता तो मैं आपको ट्रिक बताने वाला हूँ। तो सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप है। अब देखिए सबसे बड़ा जब बौद्ध स्तूप बनाएंगे तो उसके लिए किसी सांचे की तो जरूरत पड़ेगी ना, किसी किसी किसकी सांचे की, ठीक है। तो सांचे के यानी सांची का स्तूप। नेक्स्ट है ट्वेंटी, सियाचिन जाने वाले पहले भारतीय प्रधानमंत्री। तो सियाचिन जाने वाले पहले भारतीय प्रधानमंत्री थे मनमोहन सिंह। अब देखिए फ्रेंड्स, सियाचिन जाने वाले पहले भारतीय प्रधानमंत्री थे, उनसे पहले जितने भी प्रधानमंत्री थे उनका कभी मन नहीं हुआ कहाँ जाने का, सियाचिन जाने का। लेकिन किसका मन हुआ? मनमोहन सिंह का। तो यहाँ से आप सीधा सीधा देख सकते हैं कि किस की बात चली यहाँ पे, मन की, क्योंकि पहले प्रधानमंत्रियों का मन नहीं था और इनका मन था, तो मनमोहन सिंह। I hope friends ये वीडियो आपको पसंद आई हो। यहाँ पर हमने ट्वेंटी ट्रिक से क्विज कंप्लीट कर लिए हैं, तो इसको लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। और फ्रेंड्स इस वीडियो के बारे में आपकी जो भी राय हो उसे कमेंट करना ना भूलें। Thanks for watching friends, मिलते हैं अगली वीडियो में। आपका दिन शुभ हो।